करनाल में स्पेशल टास्क फोर्स द्वारा अंतर्राज्यीय नशा तस्करों के खिलाफ व्यापक व प्रभावी कार्रवाई की जा रही है। इसी क्रम में एसटीएफ हिसार की यूनिट ने निरीक्षक पवन के नेतृत्व में कार्य करते हुए दो नशा तस्करों को भारी मात्रा में अफीम सहित काबू करने में कामयाबी हासिल की है, जो कि एनडीपीएस एक्ट के तहत वाणिज्यिक मात्रा की श्रेणी में आती है। टीम ने सूचना पर त्वरित कार्रवाई करते हुए शुभा सिंह निवासी गांव डाचर जिला करनाल व बलजीत सिंह निवासी फतेहगढ़ साहिब को फिलिंग स्टेशन अंधेड़ा जिला करनाल के पास नाकेबंदी करके काबू किया है, जिनसे एक कार ब्रेजा व 7.5 किलोग्राम अफीम बरामद की गई है। आरोपियों के खिलाफ थाना सदर पुलिस ने संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। वहीं पुलिस ने आरोपियों का अदालत से 9 दिन का रिमांड हासिल कर लिया है। आरोपियों को 12 दिसंबर को अदालत में पेश किया जाएगा। इसी मामले को लेकर Samachar Express की टीम द्वारा पुलिस अधीक्षक गंगाराम पुनिया से बातचीत की। देखिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Samachar Express. मैं हूं आपके साथ प्रीति डन। नशे का कारोबार जो है वो हरियाणा में बढ़ता ही जा रहा है। कोरोना में टाइम में भी आपने देखा कि कितना कारोबार चल रहा था और अभी तक ये नहीं थम रहा है। हमारे साथ मौजूद है करनाल से एसपी गंगाराम पुनिया जी, जो आपको बताएंगे कि अभी अभी करनाल से भी एक मामला सामने आया। सर, पहले मैं पूछना चाहूँगी जो मामला अभी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया उसके बारे में थोड़ा बताएं।
देखिए, कल स्पेशल टास्क फोर्स की हिसार यूनिट के द्वारा गांव अंधेड़ा सदर करनाल पे नाकेबंदी करके दो व्यक्ति सुबह सिंह व बलजीत को काबू किया गया था और उनके पास से एक कार व साढ़े सात किलो अफीम बरामद की गई थी। हमने थाना सदर करनाल में एनडीपीएस एक्ट उन्नीस सौ पिचासी की धारा अठारह सी के तहत अभियोग अंकित कर लिया है। मामले की जांच जारी है। आज दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया था, जिनका हमने नौ दिन का रिमांड माननीय न्यायालय से हासिल किया है। रिमांड के दौरान हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इनके द्वारा नशा तस्करी में पहले कितने मामलों में ये संलिप्त रहे हैं और इन जो सप्लाई की गई है इसका मुख्य आरोपी कौन है।
सर, काफ़ी दिन से कोरोना में भी हमने देखा नशा काफ़ी अभी तक भी काफ़ी बढ़ा हुआ है, तो आपकी पुलिस की तरफ से कोई ऑपरेशन चलाया गया है इसके लिए?
देखिए, जिला पुलिस की नशा तस्करी को रोकथाम करना मुख्य प्राथमिकताओं से एक है। जिला पुलिस इस दिशा में गंभीरता से प्रयास की कर रही है। इस साल भी हमने सौ से ज़्यादा अभियोग एनडीपीएस एक्ट के तहत दर्ज किए हैं। हमारे पास में जो भी इन्फॉर्मेशन चाहे पब्लिक के थ्रू या हमारे जितने भी हमारा इन्फॉर्मेशन का नेटवर्क है उसके थ्रू पहुंचती है, हम ये कोशिश करते हैं कि उन उन सूचनाओं का सत्यापन करके जो भी आरोपी है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए।
सर, ज़्यादातर युवा जो है वो नशे के चपेट में मिलते हैं, तो आप उनके लिए कोई मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मैं सभी युवाओं से भी और उनके अभिभावकों से और माता पिताओं से भी अपील करना चाहूँगा कि यदि उनको लगता है कि कोई उनके आस पड़ोस में भी व्यक्ति इस प्रकार की कुरीति का शिकार हो रहा है या नशे से की आदत का शिकार हो गया है तो आप हमें ज़रूर इत्तला करें ताकि हम उस व्यक्ति तक पहुँच सकें जो उनको नशे की सप्लाई कर रहा है। साथ ही उसकी काउंसलिंग के लिए भी हम कोशिश कर सकें और यदि ड्रग डी एडिक्शन सेंटर में भी यदि भेजना हो तो जिला पुलिस उसमें मदद कर सकती है।
तो ये थे हमारे साथ करनाल से एसपी गंगाराम पुनिया, जिन्होंने बताया कि इनकी पुलिस फोर्स पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि नशे की रोकथाम को जैसे तैसे रोका जा सके। कैमरामैन सनी चौधरी के साथ मैं प्रीति काद्यान, नमस्कार।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.